पूरे देश में राष्ट्रिय फर्व के रूप में तिरंगा जंडा का जो कारिक्रम में मनाये जा रहा है और हमारे फत्वा विधान सवा में भी ये 30 किलो मीटर का जंडा का कारिक्रम है जो प्रक्यारपूर से चलकर महारानी चोक तक जाएगा महारानी चोक पर इसको हम लोग सवाप्ति की घोसना करेंगे लगबग इसमें 300 कार्टा जो आप मुर्चा से जो मुर्चा से आ रहे हैं अभी खुजरूपूर में है और हम लोग फिर हां से जितने भी 100-100 जो कार्ट करता है मिल करके चार से 500 लोग कर हम लोग मारानी चोक तक हूँजेंगे सारा हिंदू एक हो अज एक ही संदेश है यह बहुत सान और फक्री बात है आज देश के 140 करोड हिंदूस्तानियों का सीना हूचा है यह जंडा कोई खपरा का ठुकरा नहीं है यह देश के बरिदानियों को खून के एक कत्रे को याद दिलाता है यह हमारी स्वतंता सगराम के सनानियों को फूजा करने का आखों में सर्धा के आंसू और हाथों में इस ने का फूल चरहने का याद दिलाता है हम ऐसे सहीडों को कोटी-कोटी नमन और प्रनाम और चंदन बंदन अभी नंदन प्रनाम करते हैं और हमारा पुरा इतिहाद प्रनाम करते रहेगा भूतों भी भविश भी और बर्तमान भी हम ऐसे सहनानियों के स्गंधा स्ग्राम के पलिदानियों को इस घंडा दिवकर पर घंडा किलंदा करके उनके खूर्फषीनों को ज Yahड करते हैं इसी के साथ जैविश घंडा तवहार हमायरा कायम रहें चयई अई भारत जयव भलिदान क्याष जय dazuestyle सह जिए हम लोग बाड़ात की आजादी 497 में हुई थी और उसी के अनुसार हम लोग 15 अगस्त को पर्तिवस्त जन्रों तोलन करकर के आजादी का जस्त मनाते हैं और इसी जस्त के अनुसार हम लोग का एक कार्शकरम 13 से 15 तक का लगातार कार्शकरम चला है और हमारे पूरे फटुवा में और फटुवा बिधान सभा के अंतरगत तरंगा जातरा का कार्शकरम है और उसी के निमित आज हम लोग बक्तियारपूर से फटुवा तक तरंगा का परदर्शन कर रहे हैं और इसका समापन हम लोगे खत्मा के महरानी चौक वे करेंगे और मैं समी भारतमासियों से अनुरोद करूंगा कि तिनंगा के सम्मान करते हुए हिंदू एक्ता का फर्चे दें कर आप जये श्रीराम मैं रामजी परसाद जिला परवक्ता अंगटन जिला बार्थ हर्गर्ट रंगा यात्रा हा और घर त्रयंगा यात्रा संकल्प है भार्क मुझे की सुरच्छा की अब बलगानियों की याद जिलाता है इस देश के आजादी के लिए हम लोग की से बलगा कंद्ध है और इसके सर्या रंग एक बारत कि खननता और को मुझा इन्म पर खर हंदा है तो बहुत जो बहुत ही ज्रोरी है आज देश में जातीबाद का बहुत बड़ा बड़ा Le at जाती भाद पूर्वकाल में जाती भाद थी नहीं लेकिन भी पच्चियां गया रहा बार बार जाती भाद लाया जारा है जाती जन गनना के बहाने यह बहुत ही देश को तोडने वाला चीज है कि हिंदु को जाती में भाटा जाए जैसे अंग्रेजों में किया था और मुसीन का भोटी कठे लिया जाए इसलिए आज के समय तिरंगा यात्रा हर व्यक्ति को जागरूप करना बहुत जरूरी हो गया है इसलिए भारत माता की जैक आते हुए हम चाहते हैं कि सारे हिंदु एक जूट हो अपनी भार मात्री भूमी के रच्छा के लिए बल्दान के लिए तिरंगा यात्रा में सामिल हो ब्रत्यारपुर से जन्ड़ा यात्रा निकला है और फत्मा इरे पुरा होते हुए मरानी चोप पर जन्ड़ा यात्रा समाप्थ हो जागी जिसमें भार्तिये जन्ता पार्टी के फत्मा विधान तर्वागे पूर्ग पत्याजी सहतंदर सिंग के नित्रितु में फत्मा विधान समा तक मरानी चोपर जाके समाप्ठो जाकी और देशबाचियों को बहुत-बहुत आर्दिक सुभकावना है प्रदान मंत्री की ओर से सभी देशबाचियों को तिरंगा यात्रा में सामिल होने के लिए उनके आदेश पर निदेश पर सब लोग हम लोग भना यात्रा निकाले है संतोस जादव जल्ला मंदल अध्याच पैक सद्याच मर्ची पंचार पंदर अगस्त को उन्हें साथालिस को भारत स्वतंत्र हुआ था आज कर पंदर अगस्त का दीन जो है मारतिय संभीधान में स्वर्न अस्रोम यंकी थे अब उसी को तरो ताजा करने के लिए हर साल हम लोग स्वतंत्रा दिवस जो है मनाते हैं अपने सहीदों को संधानजली देते हैं और देश के जुआओं को नोजवानों को गिशानों को सभी जनों को जागरित करने के लिए अपने देश के परति तिरंगा यात्रा जो है हम लोग भार्तिय जन्ता पार्टी के तरफ से निकालने का हुआ है 13 से 15 तक उसी करम में हम लोग पत्वा विधान सभाव के में हम लोग तिरंगा यात्रा निकाले भिलिप कुमार सिंग पत्वा विधान सभाव आप समय पत्ता निकालेंगा यात्रा जो संदाई आपको शैफाल यात्रा निकालार सतों एक आपकंपको दोस्ता समय है इसे को अपको पत्तों मग नेकाले प्रैटों है अर्ड नमस्कार नमस्कार हाराज मताकी हाराज मताकी जन्ता पार्टी साथ विभिन संस्थाओं के लोगे पुड़ा जम्मू, जन्समुद, जन्सलाप उमर पुड़ा है इस तिरंगा जट्टा में, इस तिरंगा यात्वा में, इस तिरंगा यात्वा के मातल से हम उन बीर सपुतों को नमन करना चाहते हैं, जिनने देश की अजादी में सीड़ी पे गुलिया खाई है, उन बीर महापुर्सों को में परनाम करना चाहता हूँ, जिनने संक नातर के लोगों को जिनाया है उन जाहितिक और कभी पत्रकार तुमें नमण करता हूं जिनें सम्तिनाद करके लोगों में अक्रोज भड़ा है उन परनेता को परनाम करना चाहता हूं कि अपर जन समू देखाई पर रहा है और मैं यसस्वी पढ़ान मंत्री को बहुत बहुत अभार बेख करना चाहता हूं कि आपने जन मानस को इस तिरंगा यात्रा के लिए जिस भक्ती भावना से ओध परोध किया है ऐसे है यसस्वी पढ़ान मंत्री को मैं आप बहुत करना चाहता हूं कि आपने ना सिर्फ़ परटी को मजबूत किया है देश को मजबूत किया है आप जिवान को Rs15, आप सी प्नाजनीत नहीं करते हैं, राष्ट निर्मान भी करते हैं, इस बात को लेकि आज, हर युवा आपके पर्ती प्रेरीट होकर, तृंगा यात्रा में सामिल होकर भारत मात्रा को जय कर रहा है, और भारत मात्रा की तृंगा को लाराने के लिए, आज वो संकल भी ले रहा है कि जीते जिनकी मैं भारत माता की जंड़ा को जूखने नहीं दोगा और जा स्याचिनों चावराजस्थानों या कारगिलों जहां भी हमारे साइनिक जटे हुए उनके परिवार को मैं परनाम करता हूँ कैसे सपूतों को जनम देके आपने देश की रच कि खड़ा है आज जब जागते हैं तब हम सोते हैं जब वो तटश रहते हैं तब हम इन्ज्वाइ करते उनकी भावना को लेकर मैं सैलूट करता हूँ सलाम करता हूँ मैं संदीब कुमार यादब पुर परदेश सुपाधच किसान पुर्चा आरात मता की जै आरात मता की पुर्चा